नमस्कार दोस्तो जिस तरीके से गर्मी फैल रही है और आप लोग को पताई है कि देश में अभी चुनावों का माहूल चल रहा है तो चारो तरफ ही गर्माहट फैली हुई है तो उसी में मुझे कवी अशोक चक्रधर जी की एक कवीता जो की हास्यकर है तो उसकी पंक्तिया म मुझे याद आई है तो मैंने सोचा उसी को आज आपके सामने प्रस्तूत करूँ एक नन्हा मेमना और उसकी मा बकरी जा रहे थे जंगल में राहती संकरी अचानक सामने से आगया एक शेर लेकिन अब तो हो चुकी थी पहुत देर भागने का नहीं था कोई रास्ता बकरी और मेमने की हालत होने लगी खसता उधर शेर के कदम धीरे धीरे धरती नापे इधर ये दोनों धर धर कापे अब तो शेर आगया एकदम सामने बकरी लगी जैसे जैसे बच्चे को थामने चिटक कर बोला बकरी का बच्चा शेर अंकल क्या तुम हमें खा जाओगे एकदम क अच्चा शेर मुस्कुराया उसने अपना भारी पंचा मेमने के सिर पर फेराया बोला है बकरी कुल गौरव आयुश्मान भव दिरगायु भव चिरायु भव कर कलरव हो उत्सव साबुत रहे तेरे सब अव्वें आशीश देता ये पशु पुंगव शेर कि अब नहीं हो का कोई अंधेर उचलो कूदो नाचो और जीओ हस्ते हस्ते अच्छा बकरी मैया नमस्ते इतना कहकर शेर कर गया प्रस्थान बकरी हैरान बेटा ताजुप है भला ये शेर किसी पर रहम करने वाला है लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है लगता है जंगल में चुना आवाने वाला है दूसरे द्रिश्य में पानी से निकल कर मगरमच किनारे आया इशारे से उसने बंदर को बलाया बंदर गुर राया खौँ खौँ क्यों क्यों तुम्हारी नजर में तो मेरा कलेजा है मगरमच बोला नहीं नहीं तुम्हारी भाबी ने खास तुम्हारे लिए सिंघारे का अचार भेजा है बंदर ने सोचा ये क्या घोटाला है लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है लिकिन प्रकट में बोला वाह अचार वो भी सिंगारे का यानी तालाब के कबारे का बड़ी ही दयावान है तुमारी मादा लगता है शेर के खिलाफ चुनाव लड़ने का है इरादा कैसे जाना कैसे जाना ऐसे जाना ऐसे जाना कि आजकल भ्रष्टाचार की नदी में नहाने के बाद जिसकी भी छवी स्वच है वही तो मगर मच है शेर ने कुए में जाका वहाँ पहले से बैठा था एक शेर बाका उपर वाले शेर ने दहार लगाई प्रतिध्वनी नीचे से आई मत समझना मुझे तुम अपनी परचाई बहुत देर पहले का आया हूँ तुम्हारी महत्वकांशाओं का सताया हुआ हूँ बाहर निकलूंगा दहारूंगा और एट जाऊंगा हाँ पचास करोर दिलवा दोगे तो फिर मैं पानी में बैठ जाऊंगा चौते दृष्य में एक रोटी का बटवारा कराने आई दो बिल्ली बंदर ने नहीं उराई उनकी खिली बरी गंभीता से अपना जोला खोला और ठीक वैसी ही एक रोटी निकालते हुए बोला किस बात की लराई है किस बात की लराई है दोनों एक एक साबुत रोटी खाऊना उपर से मलाई है बिल्ली आ हैरान दोनों के खड़े हो गए चारो कान सोचा ये क्या घरबर जाला है लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है पास में बैठा दूसरा बंदर बोला देखिये का है और ठीक पहचाना है और तुमको ये रहसे बतलाना है कि जो असंभव था वो संभव हो गया है भेरिया दल्भ, गीदर दल्ग, तेंदुआ दल्टू और भोंदुआ दल्भू का हमारे वानर दल में विले हो गया है इस जंगल के राजनीती में जितने भी लोग अनात है वो कठोड हो या मुलायम हमारे साथ है इस जंगल से आतंगवा को मिटाना है और जैसे भी हो वो जाइंट मोर्चा को जिताना है तुम हमारा परोसी हो और असल बात यह है कि तुम शेर की मोसी हो जितना वोट दिलाओगी उतना चूहा पाओगी तरह तरह के नारे और तरह तरह के वादे और नाखुनों में चिपे हुए खुंखार इरादे चूहों से कहा गया चील नहीं होगी और चील से कहा गया चूहा सप्लाई में धील नहीं होगी मध्युमक्यों से कहा गया भालूओं से तुम्हारा प्रोटेक्शन होगा और भालूओं से कहा गया सारे मध्युमक्यों के छत्ते पे तुम्हारा रिजर्वेशन होगा जंगल में हिर्णों से कहा गया जंगल में अहरनिश सवेरा होगा और हम जैसे उल्ल्यों से कहा गया कि दिन में भी अधेरा होगा उधर जूमता हुआ उनमात में शेर आया अपनी मादा में बोला ओ पूरी जंगल घेरनी मेरी स्वीठार्ट शेरनी I love you इलू इलू शेरनी बोली I love you too इलू इलू लेकिन आज कुछ लग रहे हो धीलू धीलू बोला धीलू धीलू तो थोड़ा विस्की पीलू शेरनी बोली विस्की तो जरूर पिलाओंगी और उसमें बरव भी मिलाओंगी पर मुझे भी तो कुछ दिला दो एक ताजा मुलायम सा खरगोश तो खिला दो तब सिन्नी के कान में फुसफुसाहट का सिन्हाद हुआ खरगोश तो खिलाओंगा डार्लिंग पर चुनावों के बाद ये छोटे छोटे जानवर खरगोश गिलहरी नहीं जानते कैसा भी खुंखार गबबड आए या कैसा भी खुंखार भीम भयंकर ही क्यों नहीं हो सारे के सारे हिनस्र पशू ये सारे के सारे वनेले पशू आग से डरते हैं और कैसे भी परिस्तिती क्यों नहीं हो आग का सामना नहीं करते हैं जिस दिन जंगल में ये जनता में आग की चेतना वाली एक मशाल जल जाएगी, सच कहता हूँ उस दिन जंगल की निजामत बदल जाएगी. धन्यवाद.